हेलो दोस्तों, एक लड़का था जो कि अखबार बेचा करता था और अखबार बेचते बेचते एक दिन उसको काफ़ी टाइम लग गया और उसको बहुत ज़ोर से भूख लगी। तो उसने एक मतलब घर का मकान खटखटाया। तो वो पहले तो डर रहा था कि कौन निकलेगा। उसके अंदर एक सुंदर सी लड़की निकली। वो लड़की को देख के डर गया। बोला, दीदी, मुझे कुछ खाने को मिलेगा? तो लड़की ने बोला हाँ क्या चाहिए तुमको? उन्होंने कुछ नहीं, आप पानी दे दो, कुछ नहीं है तो। तो लड़की समझ गई थी इसको भूख लग रही है। तो लड़की अंदर गई और दूध ले आई और दूध उस बच्चे को मतलब उस लड़के को दे दिया। लड़की ने दूध पी लिया और बोला कि अब बताओ मैं आपकी क्या सेवा करूँ, आपने मुझे दूध दिया है तो आपको मैं धन्यवाद देता हूँ, लेकिन कुछ तो मैं आपको दूँ ताकि आपका उधार मेरे ऊपर नहीं चढ़े। लड़की बोली, कोई बात नहीं, मैंने भी आपकी सेवा की है, यही मेरे लिए काफ़ी है, आप जाओ। तो लड़का जो धन्यवाद कह के चला गया। बहुत समय बाद मतलब एक बार मतलब उस लड़के के पास एक खबर आई कि एक गाँव की एक लड़की जो है बहुत ज़्यादा बीमार है, वो तुम्हारे मतलब इस हॉस्पिटल में आई है तुम्हारे गाँव की। अच्छा वो लड़का जो है धीमे धीमे उसने इतनी मेहनत की कि वो डॉक्टर बन गया। अब उस लड़के ने उस जैसे ही उस गाँव का, उस जगह का नाम सुना तो उसकी मतलब आँखें जो थी आश्चर्यजनक हो गई कि कौन लड़की आई है। तो उसका मन हुआ देखने के लिए मैं देखने जाऊँ, कहीं वही लड़की तो नहीं है जिसने मेरी सेवा की थी, मतलब दूध पिलाया था। तो वो डॉक्टर्स बन गया था तो वो गया देखने, तो उसने देखा अरे वही लड़की है। तो उसने क्या किया, उसने अपना मतलब बिना बताए उसको बेहोश करके उसका इलाज कर दिया और इलाज करने के बाद वो चुपचाप जाकर वहाँ से चला गया। फिर कंपाउंडर आया, कंपाउंडर ने एक कागज़ उस लड़की के हाथ में दिया और कहा, इस कागज़ को पढ़ो, तुमको बिल चुकाना है, यहाँ का बिल आठ लाख रुपए हुआ है। तो लड़की बोली, माँ तीन दिन का बिल आठ लाख रुपए, मैं तो इतनी गरीब हूँ, मैं कैसे दूँगी? तो उन्होंने कहा, आप पढ़ो तो उसको। तो जब उसने उस कागज़ को पढ़ा तो उसमें लिखा था कि आज मैंने अपना कर्ज मतलब निभा दिया, आपने मुझे उस समय जब मैं अखबार बेचने वाला था और आपके घर में कुछ मांगने आया था तो आपने दीदी मुझे दूध पिलाया था, तो आपको मैंने कहा था कुछ इसके बदले में आप ले लो, तो आपने मना कर दिया था और आज मैंने इसका कर्ज निभा दिया आपकी सेवा करके। इसलिए दोस्तों, किसी का भी कर्ज अपने ऊपर नहीं चढ़ाना चाहिए, चाहे वो सेवा का हो या पैसे का हो, तुरंत उसका निदान कर देना चाहिए। आपने जिसका भी कर्ज लिया है उसका तुरंत वापस करें, नहीं तो आने वाले समय में आपको वापस ही करना पड़ेगा, चाहे वो कर्ज किसी रूप में ही हो। इसलिए कहानी से यही शिक्षा मिलती है।